सो हे गाइस, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी की एक और ब्रांड न्यू miui के number one best tips and tricks and modification related video series के ऊपर। एंड इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा ऐसे एक ट्रिक जिसे यूज करके आप अपने फोन को विदाउट रूट Google Dialer को रिप्लेस कर सकते हो एंड जो कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट है उसे आप ऑफ कर सकते हो एंड आप अपने इनकमिंग आउटगोइंग कॉलिंग स्क्रीन को भी चेंज कर सकते हो एंड फोन रिलेटेड जितने भी कस्टमाइजेशन आपको चाहिए ये एप्लीकेशन से आप कर सकते हो। सो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो ट्रस्ट मी गाइस, आप इस वीडियो सीरीज को लास्ट तक देखना एंड मैं आप सबसे प्रॉमिस करता हूँ आपको कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। So without any wasting time let's roll the intro. So सबसे पहले तो गाइस इस वीडियो पे लाइक रेट रखते हैं 1000 लाइक्स का, तो फटाफट से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दो। एंड अगर आप चाहते हो miui के नंबर वन बेस्ट थीम के video series and miui related all in one customization and modification related video series सबसे पहले एंजॉय करना, तो आप मेरे चैनल को डेफिनेटली फ्री में Subscribe भी कर सकते हो। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा, जाना होगा प्ले स्टोर पे एंड then search करना होगा ट्रू फोन। सर्च करने से ही आपको फर्स्ट नंबर पे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर से सिंपली एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना होगा। और अगर आपको डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आपके आसानी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन पे भी डाउनलोड लिंक प्रोवाइड कर दिया है, आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन के लिंक के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हो। सो फटाफट से हम लोग सेटअप प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। जिसको भी सेटअप प्रोसेस आता है तो आप स्किप कर सकते हो। सो सबसे पहले जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का सेटअप स्क्रीन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली फर्स्ट आपको डिफॉल्ट फोन ऐप को चूज करना होगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर सेट बटन पे टैप करना होगा एंड then यहाँ पर से ट्रू फोन पे सिलेक्ट करके सेट एज डिफॉल्ट पे कर देना होगा। एंड नेक्स्ट आपको यहाँ पर फाइल मैनेजर के परमिशन को अलाउ करना होगा। एंड थर्ड आपको डिस्प्ले ओवर अदर्स ऐप के परमिशन को अलाउ करना होगा। एंड फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ पर ऑटो स्टार्ट के परमिशन को अलाउ करना होगा। सो उसको आपको अलाउ करने के लिए आपको यहाँ पर सेट बटन पे टैप करना होगा। जैसे ही आप सेट बटन पे टैप करोगे तो आप पहुंच जाओगे एप्लीकेशन के इन्फॉर्मेशन पेज पे। आप यहाँ पर से ऑटो स्टार्ट को ऑन कर देना होगा। दैट्स इट, बस इतना ही आपको काम करना होगा। उसके बाद आपका एप्लीकेशन पूरी तरह से सेटअप हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप लोग बैक करोगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो हम लोग पूरे एप्लीकेशन के होम पेज पे पहुंच चुके हैं। सो सबसे पहले हम लोग इस एप्लीकेशन में कॉल रिकॉर्डिंग को एनेबल कर लेते हैं, क्योंकि आप पहले ही जब सेटअप करोगे तो कॉल रिकॉर्डिंग आपका ऑटोमेटिक एनेबल नहीं रहता है। आपको सिंपली सेटिंग में जाके आपको इसे एनेबल करना होगा। सो एनेबल करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा एंड नेक्स्ट आपको क्लिक करना होगा सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद आपको यहाँ पर जाना होगा इनकमिंग एंड आउटगोइंग कॉल्स पे। एंड जैसे ही आप यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कॉल रिकॉर्डिंग। आपको इस पे टैप करना होगा एंड ये ऑटोमेटिक डिसेबल रहेगा तो आपको इसे एनेबल कर देना होगा। एंड जैसे ही आप यहाँ पर एनेबल कर दोगे तो आपके कॉल रिकॉर्डिंग एक्टिवेट हो जाएगा। एंड कॉल रिकॉर्डिंग पे आपको एडवांस काफी सारे फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा। जैसे अगर आप यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग आउटपुट फॉर्मेट को चेंज करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। एंड सेकंड नंबर पे आपको यहाँ पर सिंपल रेट देखने को मिल जाता है, आप उसे भी एडजस्ट कर सकते हो। एंड थर्ड नंबर पे आपको और एक स्पेशल फीचर देखने को मिल जाएगा जो कि है ऑटो कॉल रिकॉर्ड का।
आप इस पे क्लिक करके incoming, outgoing, contact, unknown number सबके कॉल यहाँ पर एडजस्ट करके रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड अभी हम लोग डायरेक्टली बैक जाते हैं एंड एक कॉल को रिकॉर्ड करते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कस्टमर केयर पे कॉल कर रहा हूँ, करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कॉल रिकॉर्डिंग के ऑप्शन आ चुका है। जैसे ही हम लोग यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग के बटन पे टैप कर रहे हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो और एक परमिशन को अलाउ करने के लिए बोल रहा है। हम लोग फटाफट से यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी के परमिशन को भी अलाउ कर लेते हैं। सो एक्सेसिबिलिटी के परमिशन को अलाउ करने के लिए यहाँ पर ओके बटन पे टैप करना होगा एंड जाना होगा यहाँ पर डाउनलोड्स ऐप पर। यहाँ पर से आपका ट्रू फोन को सिलेक्ट करके यहाँ पर से आपको इसे एनेबल कर देना होगा। एंड अभी हम लोग बैक चलते हैं एंड यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग पे जैसे ही हम लोग टैप करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कॉल रिकॉर्डिंग एनेबल हो चुका है सक्सेसफुली। एंड अगर आपको कॉल रिकॉर्डिंग को प्ले करना है तो आपको ये फाइल कहाँ मिलेगा, तो सबसे पहले आपको जाना होगा फाइल मैनेजर पर एंड then यहाँ पर से जाना होगा डेटा वाले फोल्डर पर। डेटा वाले फोल्डर पर जैसे ही आप आओगे तो आपको यहाँ पर और एक फोल्डर देखने को मिल जाएगा जो कि ये कॉल रिकॉर्ड्स टीपी। इसके अंदर आपको सारे कॉल रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर से सारे कॉल रिकॉर्ड को एक्सेस कर सकते हो। एंड अभी मैं आप सबको इस एप्लीकेशन के कुछ और एडवांस फीचर्स को भी मैं आपको बता देता हूँ। सो अगर आप चाहते हो आप अपने थीम को कस्टमाइज करना तो आपको सिंपली जाना होगा सेटिंग्स पर एंड then जाना होगा यहाँ पर अपीयरेंस पर एंड then क्लिक करना होगा थीम पर। थीम पे जाने के बाद आपको यहाँ पर थीम पे क्लिक करना होगा एंड आप अपने हिसाब से कोई भी थीम को चूज कर सकते हो। जैसे मेरे को पसंद है ब्लैक तो मैं ब्लैक पे सिलेक्ट करूंगा तो ये ऑटोमेटिकली ब्लैक पे शिफ्ट हो जाएगा। और अगर आप चाहते हो आप अपने incoming and outgoing calling screen को चेंज करना या आंसर बटन को रिप्लेस करना तो आपको सिंपली जाना होगा यहाँ पर इनकमिंग एंड आउटगोइंग कॉल्स पे एंड then क्लिक करना होगा इनकमिंग कॉलिंग स्क्रीन पर एंड then यहाँ पर से आप अपने आंसर स्टाइल को भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आपको काफी सारे आंसर स्टाइल मिल जाएगा, आपको जो पसंद हो सब सिलेक्ट कर सकते हो। सो बस गाइस इस वीडियो सीरीज पे इतना ही था एंड आप प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर देना एंड कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर से करना कि आपको वीडियो कैसा लगा। सो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।